ओम शांति। आज का हमारा विषय है पुराने संस्कारों को समाप्त कर निजी संस्कार धारण करो। मीठे प्यारे बाप दादा हम सभी ब्राह्मण बच्चों के भाग्य को देख करके बहुत हर्षित होते हैं। बाप दादा कहते हैं कि सारे कल्प में देव आत्माओं का, धर्म पिता का, महान आत्मा का या किसी पदमपति आत्मा का भी इतना ऊंचा भाग्य नहीं है। तो आप बच्चे सदा ये गीत गाते हो ना, वाह हमारे भाग्य विधाता बाप और वाह हम श्रेष्ठ भाग्यवान आत्माएं। बाबा ने कहा कि इतना ऊंचा भाग्य होने के बावजूद भी कभी-कभी बच्चों का ये नशा मर्ज हो जाता है, और जब नशा मर्ज हो जाता है तो बाप क्या कहेंगे, ड्रामा। तो नशा मर्ज क्यों हो जाता है? लक्ष्य तो आप ये लेके चल रहे हो कि हमें बाप समान बनना है, फिर लक्ष्य में और लक्षण में अंतर क्यों आ जाता है? बाबा ने कहा कि तीन बातें हैं। एक है संकल्प करना अर्थात सोचना, दूसरा है बोलना अर्थात वर्णन करना, और तीसरा है कर्म के द्वारा प्रत्यक्ष करना। तो बाबा ने कहा कि जब इन तीनों में बैलेंस रहता है तो नशा और निश्चय इमर्ज रहता है, लेकिन बैलेंस कम हो जाता है तो नशा और निश्चय मर्ज हो जाता है। संकल्प बहुत तेज गति से और बहुत अच्छे अच्छे पैदा करते हैं, वाणी की रफ्तार भी और नशा भी काफी अच्छा है, उसमें पचहत्तर परसेंट तक ठीक है, लेकिन प्रैक्टिकल कर्म करने में नंबर बहुत कम आते हैं। और इसका कारण ये है कि धारणा की जो जो बातें हैं, ज्ञान की, गुणों की, शक्तियों की, धारणा की बातें आप बहुत अच्छी करते हो, सुनने वाले वाह वाह करते हैं, वंस मोर वंस मोर करते हैं, तालियां बजाते हैं, लेकिन बाबा ने कहा ये लेकिन शब्द विघ्न रूप बन जाता है। जिस दिन ये लेकिन हट जाएगा उस दिन आप बाप समान बन जाएंगे और समय भी समीप आ जाएगा। तो धारणा के सब्जेक्ट में आप उत्तरोत्तर आगे बढ़ते रहें, इसके लिए क्या करना पड़े? बाबा ने कहा इसके लिए एक बात याद रखनी है। वो बात कौन सी है कि द्वापर युग से लेकर के इस अंतिम जन्म तक आपने कई कमजोरियों को, कई बुराइयों को और कई गलत संस्कारों को अपने संस्कार बना लिया है। अब जैसे किसी को क्रोध आता है तो थोड़ी देर के बाद वो कहेगा कि आप नाराज मत होना, ये मेरा संस्कार है। लेकिन सवाल ये है कि क्रोध को संस्कार बनाया, बुराई को और अवगुण को संस्कार बनाया, लेकिन सद्गुणों को संस्कार क्यों नहीं बनाया? शांति और सहनशीलता ये ज्ञान की शक्ति है और क्रोध अज्ञान की शक्ति है। तो क्रोध को तो अपने भीतर इतना कूट कूट के भर लिया कि वो ना चाहते भी मर्ज हो जाता है। तो शांति और सहनशीलता को अपने भीतर क्यों नहीं भर लेते? बाबा ने कहा अब से जो मूल संस्कार है उनको अपना बनाओ, मूल संस्कारों की स्मृति में रहो। मैं आत्मा मूल रूप में शांत स्वरूप हूँ, आनंद स्वरूप हूँ, प्रेम स्वरूप हूँ, शक्ति स्वरूप हूँ, यही मेरे संस्कार है। वो तो रावण की जायदाद है, पराई माल को आपने अपना बना लिया, अब बाप के खजानों को अपना बनाओ। जब किसी बच्चे में कोई भी रावण का संस्कार पैदा होता है और उस समय अगर बाबा पूछ ले कि बच्चे आपका मेरे से कितना प्यार है, तो वो बच्चा कहेगा बाबा सागर से भी गहरा और आसमान से भी ऊंचा। तो बाबा सुन सुन के मुस्कुराते रहते हैं और कहते हैं बच्चे तुम जो भी हो, जैसे भी हो, मेरे हो, मेरा बाबा कहते हो तो मेरे हो और मुझे साथ भी ले जाना है। लेकिन बच्चे एक बात का ध्यान रखना कि साथी बन करके चलने में जो मज़ा है, सजनी बन करके चलने में जो मज़ा है, वो बाराती बन करके चलने में मज़ा नहीं है। और फिर बाबा पूछते हैं कि रावण की जायदाद को तो आप हमेशा याद रखते हो और बाप की जायदाद को भूल जाते हो, तो क्या रावण से इतना प्यार है?
और अगर पूछेंगे किससे ज्यादा प्यार है तो झट कहेंगे नहीं, शिव बाबा से प्यार है हमारा, रावण से कोई प्यार नहीं। लेकिन बाबा कहते हैं जिससे प्यार होता है उसकी चीज को तो निश्चय की स्याही से लिख करके दिल में समाया जाता है। तो अगर राम के संस्कारों को दिल में समाओगे तब तो बाबा मानेगा कि हाँ आपको मेरे से प्यार है। बाबा ने कहा एक सब्जेक्ट में बच्चों ने बहुत सफलता प्राप्त की है, बहुत मेहनत की है, अनेक बाधाएं, विघ्न, परिस्थितियां पार करके भी 75% बच्चे उस सब्जेक्ट में पास हैं। और वो है पहला सब्जेक्ट, पवित्रता का सब्जेक्ट। लेकिन दूसरा सब्जेक्ट है क्रोध का सब्जेक्ट, और इसमें बहुत कम बच्चे पास हैं। उनको लगता है कि क्रोध तो कोई विकार ही नहीं है, क्रोध तो एक शस्त्र है। लेकिन बाबा कहते हैं क्रोध ज्ञानी तू आत्मा के लिए सबसे बड़ा शत्रु है, क्योंकि जब लोगों के संबंध संपर्क में आते हो तो क्रोध प्रत्यक्ष हो जाता है, और फिर वही लोग कहते हैं कि इनको भगवान पढ़ाता है, बाप की ग्लानि हो जाती है, और फिर कहते हैं देख लिया इनको, ये कैसे ज्ञानी तू आत्मा है, ये तो क्रोध करते हैं। बाबा ने कहा क्रोध तीन प्रकार का होता है। एक क्रोध तो प्रत्यक्ष क्रोध है, आंखों से, मुख से, हाथों से उसकी प्रत्यक्षता हो जाती है, बाहरी क्रोध। लेकिन दूसरा क्रोध बाहर प्रकट रूप में दिखाई नहीं देता है, लेकिन अंदर ही अंदर ईर्ष्या, द्वेष, बदले की भावना इस रूप में होता है। तो बाबा ने अंदर वाले क्रोध को नाम दिया काला क्रोध और बाहर वाले क्रोध को नाम दिया लाल क्रोध। बाबा ने कहा दोनों ही खतरनाक है, लेकिन अंदर वाला कुछ ज्यादा ही खतरनाक है, क्योंकि वो दिखाई नहीं देता है, लेकिन अंदर ही अंदर अग्नि में सॉफ्ट अंगों को जला देता है। तो चाहे बाहरी हो चाहे अंदर का हो, दोनों ही क्रोध का दृढ़ संकल्प से त्याग करना है। फिर बाबा ने एक तीसरी प्रकार का क्रोध भी बताया, वो चतुराई का क्रोध। बाबा ने कहा कई बच्चे कहते हैं कि कभी-कभी सीरियस होना पड़ता है और कभी-कभी ला भी हाथ में उठाना पड़ता है, और ये ला हाथ में हम कल्याण के लिए उठाते हैं। अब बाबा कहते हैं ये तो वो जाने कि ला हाथ में उठा के उन्होंने कितनों का कल्याण किया, लेकिन बाबा के कोई छुट्टी नहीं है कि ला हाथ में उठाओ। क्या बाबा ने किसी मुरली में कभी कहा है कि ला हाथ में उठाओ? ला हाथ में उठाना भी सूक्ष्म रूप का क्रोध है। बाबा ने निमित्त आत्माओं को बस इतनी छुट्टी दे रखी है कि बाबा के बताए हुए ला को रिवाइज करो।
और वो भी केवल निमित्त आत्माओं को छुट्टी है, सबको छुट्टी नहीं। फिर बाबा ने कहा अगर क्रोध को जीतोगे तो लोभ और अहंकार भी जीता जाएगा। इसके लिए बार बार स्मृति में लाओ, शांति मेरा निजी संस्कार है, सहनशीलता मेरा निजी संस्कार है, मैं सहनशीलता की देवी हूँ, मैं शांति की देवी हूँ। बाबा ने कहा छोटे बड़े कई प्रकार से क्रोध करते हैं। बाबा के पास बहुत रिपोर्ट आती है। बाबा ने कहा क्रोध का दान देने का दृढ़ संकल्प तो आप कर लेते हो, पर फिर ये मत कहना कि बाबा ये तो फिर आ गया, हमने तो दे दिया था। बाबा इस क्रोध को समझा दो ना। बाबा ने कहा ये काम भी आपके लिए अब बाबा करेगा क्या? बाबा पुरुषार्थ करे और आप प्रारब्ध पाओ, ये तो ड्रामा में नियम ही नहीं। जो करेगा वो पाएगा। और कई बच्चे तो बहुत चतुराई करते हैं। क्या चतुराई करते हैं? कहते हैं बाबा कल तो बात बहुत छोटी थी, हमने क्रोध के बिना इतनी बड़ी बात के ऊपर जीत पा ली, लेकिन आज क्या करें, बात इतनी बड़ी आ गई, उसके कारण थोड़ा क्रोध आ गया। तो बाबा ने कहा दोष किसके ऊपर रख देते हैं? बात के ऊपर। अब बात तो आई और गई, एक बार आई फिर पांच हजार साल के बाद ही आएगी। तो पांच हजार साल के लिए जो चली गई उस बात के ऊपर आपने दोष रख दिया। बाबा ने कहा ऐसा नहीं करो, अपने आप को संभालो। और बाबा ने कहा कि अगर आपने क्रोध को जीत लिया तो लोभ भी जीता जाएगा। कैसे? लोभ केवल धन का ही नहीं होता है, केवल खाने पीने का ही नहीं होता है, लेकिन ज्ञानी जीवन में, अज्ञानी जीवन में और भी कई बातों का लोभ होता है। तो अगर क्रोध को जीत लिया तो लोभ भी जीता जाएगा। और ऐसे ही अहंकार, अभिमान, आप जानते नहीं हो मैं कौन हूँ, ये मेरा काम था, आपने कैसे कर दिया, मैं ही सब कुछ करता हूँ और कोई थोड़े कुछ करता है, ये सब कुछ मेरे कारण ही हुआ है। तो बाबा ने कहा ये जो सूक्ष्म संकल्प आते हैं ये अभिमान के संकल्प, लेकिन क्रोध को जीत लिया तो अभिमान भी जीता जाएगा। इसलिए अलग अलग पुरुषार्थ नहीं करना पड़ेगा। एक क्रोध को जीतने से उसके साथी, सहयोगी, उसकी पूरी सेना जीती जाएगी। इसलिए बाबा कहते हैं दृढ़ता से इस क्रोध रूपी राक्षस का संहार करो। भक्ति मार्ग के यादगार शास्त्रों में जो क्रोधी राक्षस दिखाए हैं, उनको बड़े बड़े दांत, नाखून, सींग आदि दिखाते हैं। वास्तव में ये सब होते नहीं है, लेकिन क्रोध के कारण दूसरों को दुख मिलता है और पहले तो खुद को दुख मिलता है, क्योंकि हम स्वमान की सीट से हट जाते हैं, अपने श्रेष्ठ स्वरूप को भूल जाते हैं। तो क्रोध एक ऐसी चीज है जो दूसरों से पहले खुद को दुखी करता है। तो बाबा कहते हैं जो खुद दुखी होगा वो दूसरों को सुख कैसे देगा। तो इस हथियार को मत चलाओ, न खुद दुखी हो न किसी और को दुख दो। संगम युग में सुख के सागर के बच्चे आप सब सुखदेव हो। तो सुख के संस्कारों को धारण करो, सुख का व्यापार करो, सुख दो सुख लो, सुख का लेन देन करो, तो सभी सुखमय जीवन व्यतीत करेंगे। जो भी आपके नज़दीक आएगा आपसे उसको सुख की किरणें मिलेंगी, वो आपको दुआएं देगा और आप सच्चे अर्थों में सुख के देवता, सुख की देवी बन जाएंगे। ओम शांति।